हाय फ्रेंड्स, आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ egg bhurji की recipe. आपने egg bhurji बहुत तरीके की बनाई होगी, लेकिन ये तरीका बिल्कुल अलग है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। कभी भी आप इसे बना के खा सकते हैं और बनाने में सिर्फ आपको 3 से 4 मिनट लगेंगे। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे ये मैंने पैन में तेल गरम करने के लिए रख दिया है। 3 से 4 बड़े चम्मच यहाँ पे आपको तेल लेना है। तो इसमें शुरू में बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बाद में हम इसमें बटर भी ऐड करेंगे, इसलिए तेल थोड़ा सा कम ही डालना है। और जैसे तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो ये मैंने आधा कप के करीब ली है, बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। अच्छे से भून लेंगे। प्याज यहाँ पे आप थोड़ी सी ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे 5 अंडों की ये egg bhurji बना रही हूँ। और जैसे आप देखेंगे प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है। फिर हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था, ये डाल दिया है। और जो टमाटर का छिलका है ना, वो मैंने यहाँ पे निकाल दिया है। इससे क्या है, ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। आप चाहें तो बिना छिलके के भी डाल सकते हैं। बहुत ही थोड़ा सा हम इसके ऊपर नमक डाल देंगे। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। और दूसरी साइड यहाँ पे मैंने ये 5 अंडे ले लिए हैं। और अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक। जी हाँ, यहाँ पे आपको अदरक का यूज़ ज़रूर करना है, काट के नहीं डालना, कद्दूकस करके डालना है। इसी के साथ इसी में हम डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पे 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। ध्यान रखें, पहले भी हमने टमाटर में नमक डाला था, इसलिए नमक हिसाब से डालें। आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और 1/4 चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी। बस, और का ज़्यादा कुछ हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। आप सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें, हमें इसे बहुत अच्छे से फेंट लेना है और तब तक फेंटना है जब तक ये जो इसके ऊपर झाग है ना, इस तरीके से ना बनने लगे। तो इस तरीके से लगातार चलाते हुए फेंटेंगे तो बहुत ही ईजीली ये फेंट जाएगा। तो ये रेडी है। अब चलते हैं गैस की साइड और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, लेकिन एक बार इन्हें इस तरीके से मैश कर लेंगे। इससे क्या है, भुजी में पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसमें टमाटर डाले हैं। तो अच्छे से इसको इस तरीके से मैश कर लेंगे। गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो ही रखना है, जिससे ये टमाटर और प्याज जले ना। बस ये टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, अच्छे से मैश हो गए हैं। अब यहाँ पे गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और अब इसमें हम डालेंगे फिटा हुआ अंडा। तो उसको एक बार और अच्छे से फेंट लें और फिर डालें।
और बहुत ही सिंपल सी तरीके से ये मैंने egg bhurji बनाई है, बहुत ही टेस्टी लगती है। और कौन-कौन इस तरीके से egg bhurji बनाता है ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा। सबका तरीका अपना अपना अलग है, अलग अलग तरीके से सब बनाते हैं। कोई पहले प्याज टमाटर को भून लेता है या कोई साथ ही में अंडे को जो फेंटते हैं उसी में प्याज टमाटर डाल लेते हैं, तो सबका तरीका अलग है। ज़रूर बताइएगा आप किस तरीके से बनाते हैं। अब बस इसमें हम डाल देंगे 1 बड़ा चम्मच के करीब बटर। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रहने देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे इस तरीके से चलाते हुए मैश करेंगे। और थोड़ी देर के बाद ही आप देखेंगे यहाँ पे ये anda bhurji बन के रेडी है। लेकिन अभी मैं इसको थोड़ा सा और भूनूंगी, अभी ये थोड़ा सा सॉफ्ट है। तो बहुत ही इजी है, कभी भी भूख लगे फटाफट आप इसे बना के खा सकते हैं। बच्चे क्या बड़ों क्या सभी को ही बहुत अच्छा लगता है। आप इसे पाव के साथ, ब्रेड के साथ या पराठे के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप चाहें तो बाद में अगर आपको इसमें नमक थोड़ा सा कम लग रहा है तो आप इसके ऊपर चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और ये लीजिए, यहाँ पे बहुत ही टेस्टी हमारी egg bhurji बन के रेडी है। कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा और इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आपने पहले कभी नहीं बनाई है तो। वीडियो पसंद आए लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और आप मेरे चैनल पे नए हैं या पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।